Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IOCL Indian Oil Corporation Limited की जो रिक्रूटमेंट Notification निकाली गई थी, उसमें फ्रेंड्स यहाँ पर जो इसकी लास्ट डेट है वो यहाँ पर बढ़ा दी गई है, जिसमें फ्रेंड्स आप अप्लाई कर सकते थे अकाउंटेंट, टेक्नीशियन या ट्रेड अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये ऑल इंडिया वैकेंसी है। अगर आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं IOCL में तो आपके लिए ये वैकेंसी है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। तो यहाँ पर जो ये फॉर्म है ये 22 फरवरी 2020 से 20 मार्च 2020 तक भरे गए थे और यदि आपने इस दौरान इसको भर दिया है आपको दोबारा से इसको फिल करने की ज़रूरत नहीं है। पर फ्रेंड्स अगर आपने यहाँ पर इसको नहीं फिल किया है तो आपके लिए दोबारा से गोल्डन चांस है अप्रेंटिसशिप करने का, जिसके लिए आप 22 मई 2020 से 21 जून 2020 तक अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में जो पोस्ट है ये भी आपकी 100 यहाँ पर एडिशनल कर दी गई हैं, 100 जो पोस्ट है वो आपकी बढ़ा दी गई हैं। अब इसके जो एडमिट कार्ड है या रिटन टेस्ट है वो कैसे होगा उसकी जानकारी बाद में दी जाएगी। और सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा इस पोर्टल पर, और इसके लिए फ्रेंड्स आपको इस क्लिक करना है इस लिंक पर और आपको तीन यहाँ पर पोस्ट या ट्रेड मिल जाएंगी, जैसे technician, trade apprenticeship, trade apprenticeship non technical. तो यहाँ पर आप जिस भी पोस्ट के लिए ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए आप टेक्नीशियन के लिए करते हैं तो आपको सब ट्रेड जो है अलग मिलेंगी, अगर आप टेक्निकल के लिए करते हैं तो आपको सब ट्रेड अलग मिलेंगी, ट्रेड अप्रेंटिसशिप के लिए करते हैं तो आपको अलग से ट्रेड यहाँ मिलेंगी। अब यहाँ पर एक फंडा इनका क्या है कि आपको यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन भी करना होता है। वो रजिस्ट्रेशन कौन सा होता है जो कि इस वेबसाइट पर नहीं होगा, तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसे हमने मान लीजिए इस पर अप्लाई पर क्लिक किया तो यहाँ पर फ्रेंड्स जैसा आप देख रहे होंगे अप्रेंटिसशिप एनरोलमेंट नंबर, जो कि बोर्ड पर आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप एनरोल now पर क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर एनरोल कर सकते हैं। अब इसकी जो फुल प्रोसेस है एनरोलमेंट की वो आपको ऊपर I section में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आप जॉब रास्ता डॉट कॉम पर लिंक पर भी जाएंगे तो वहाँ पर भी आपको ये डिटेल मिल जाएंगी। अगर बात करें यहाँ पर नेक्स्ट जो आपके ट्रेड अप्रेंटिसशिप टेक्निकल है, इसकी अगर बात करें यहाँ पर तो इसमें भी फ्रेंड्स आपको जैसे ही अप्लाई पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको RDAT जो अप्रेंटिसशिप डॉट गॉव डॉट इन की जो वेबसाइट है उस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो आप इस पर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। तो इस तरह से आपको यहाँ पर जो ये डिटेल्स हैं ये आपको ज़रूरी है इन पर रजिस्ट्रेशन करना और उसका जो रजिस्ट्रेशन या एनरोलमेंट नंबर है वो आपको एंटर करना होगा। ऐसे ही फ्रेंड्स नॉन टेक्निकल के लिए भी अगर आप करना चाहते हैं तो आपको ऐसे ही इसमें अप्रेंटिसशिप का रजिस्ट्रेशन करना होगा और इनको रजिस्ट्रेशन का जो पोर्टल है या फिर ये ऑप्शन है ये आपको डिस्क्रिप्शन में ऊपर I section में और जॉब रास्ता डॉट कॉम पर मिल जाएगा, आप उनको चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स जैसे ही आप अप्लाई करेंगे यहाँ से आप अप्रेंटिसशिप एनरोलमेंट नंबर को सेलेक्ट कर लेंगे या लिख देंगे बोर्ड के जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, आपका स्टेट चूज कर लेंगे कि स्टेट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, एग्जामिनेशन सिटी आपकी यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद है कैंडिडेट नेम का ऑप्शन, तो आपका यहाँ पर जो भी नाम है जिस नाम से आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं वो रजिस्ट्रेशन के लिए पूरा नाम आप यहाँ पर फिल कर देंगे। इसके बाद है आपका मदर नेम का ऑप्शन या आपके फादर नेम का ऑप्शन या फिर आपके यहाँ पर हस्बैंड नेम का ऑप्शन। तो आप जो भी यहाँ एंटर करना चाहें कर सकते हैं और जो भी आप यहाँ नाम एंटर करेंगे उनसे आपका रिलेशन क्या है, फादर, मदर या हस्बैंड का, तो वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। जेंडर आप सेलेक्ट कर लेंगे, कैटेगरी आपकी जनरल है या इसके अलावा ई डब्ल्यू एस है, S C, S T, O B C, जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। डी ओ बी आपकी क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी होगी, तो जो भी डी ओ बी है आपकी वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो एज क्राइटेरिया है वो ऑटोमेटिक उनतीस दो दो हज़ार बीस को काउंट होकर आ जाएगा। आपका टेन डिजिट मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है, तो आपको ये फिल कर दीजिए। आपकी जो ईमेल आईडी है एक्टिव एंड वैलिड वो आपको यहाँ पर फिल करनी है। तो ये ध्यान रखिएगा जो मोबाइल नंबर है और जो ईमेल आईडी है ये आपकी एक्टिव होनी चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स आगे की जो फर्दर इन्फॉर्मेशन होंगी वो आपको इन दोनों नंबर पर ही मिलेंगी। मैंने अभी सैंपल के तौर पर यहाँ पर लिखा है, आपको बिल्कुल एक्टिव और सही सही नंबर आपको यहाँ एंटर करने होंगे। इसके बाद यहाँ पर है आपका कॉरस्पॉन्डेंस या मेलिंग एड्रेस। तो सबसे पहले नाम आपको लिखना है आपका, तो आपका जो भी नाम है, जो भी आपने ऊपर लिखा है वही नाम आपको यहाँ पर देना होगा। और इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिया गया है वो है आपके केयर ऑफ का, तो आपको यहाँ पर केयर ऑफ का साइन लगाना है और आपका फादर, मदर या हस्बैंड जो भी आप यहाँ पर एंटर कर रहे हैं उनके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर उनका एड्रेस यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद हाउस नंबर, उसके बाद आपका विलेज दे सकते हैं, आपका जो स्टेट है किस स्टेट के आप निवासी हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, आपकी सिटी कौन सी है वो आप यहाँ दे सकते हैं, आपका पिन कोड दे सकते हैं। तो इस तरह से आपको यहाँ पर जानकारी फिल करनी होगी। अगर आपका एड्रेस जो है बड़ा है तो आप पूरा जो एड्रेस है वो आप इस सेक्शन में लिख देंगे। यदि आपका कॉरेस्पॉन्डेंस परमानेंट सेम है, सेम एज पर क्लिक कर दीजिए। यदि अलग अलग है आप मैनुअल एंट्री भी इसकी कर सकते हैं। इसके बाद आता है आपका कैंडिडेट एजुकेशन इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर ये आपकी जो ट्रेड है उसके अकॉर्डिंग ही ये ऑप्शंस आपको शो करेंगे, उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर जो ऑप्शंस देखने को मिलेंगे वो आपको फिल करने होंगे। अब सबसे पहले बोर्ड का नाम आपको देना है। अब यहाँ पर है ये पासिंग डेट, तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी आपका पासिंग ईयर या पासिंग मंथ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको कुछ इस तरह से जानकारी यहाँ पर सेलेक्ट करनी है और इसके बाद ऑप्टेन मार्क्स मतलब आपके कितने नंबर आए हैं वो आपको जानकारी देनी है, कितने में से आए हैं वो आपको देना है, आपके जो परसेंटेज है वो कितनी है वो उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये क्लास ट्वेल्थ या फिर साइंस या आईटीआई की जो डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ पर देनी है। अगर आप देना चाहें तो यदि लेटरल एंट्री स्कीम है तो आपको यहाँ पर क्लिक जो है टिक करना है और उसके बाद बोर्ड का नाम, passing date, obtain marks, total marks आपको देना है, नहीं तो आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। टेन के बाद सीधे हम आते हैं टेक्नीशियन डिसिप्लिन की जो ट्रेड है उस पर। तो ये मैकेनिकल पे हमने सेलेक्ट किया था वो आपका आ चुका है। अब आपको यहाँ पर या तो यूनिवर्सिटी नेम या फिर आपका जो कॉलेज नेम है वो आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद आपका जो पासिंग डेट है, आपने इसको कब पास किया है उसकी जानकारी आपको देनी है। तो यहाँ पर आपको ईयर मिल जाते हैं, आप अपना ईयर यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं।
और पासिंग मंथ, पासिंग डेट सब आपको एंटर करनी होगी। एंटर मार्क्स आपको करने हैं, मतलब आपके कितने नंबर आए हैं और कितने में से आए हैं वो आपको यहाँ एंटर करना होगा। आपकी जो परसेंटेज है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगी। तो कुछ इस तरह से बेसिक जानकारी थी ये जो आपको यहाँ पर फिल करनी होती है। इसके बाद आपको यहाँ से इसको एक्सेप्ट करना है कि जो भी डिटेल्स आपने दी है वो बिल्कुल सही है। आप यहाँ पर इसको सबमिट कर सकते हैं। सबमिट करने से पहले डिटेल को चेक कर सकते हैं और अगर आपकी सभी डिटेल सही है तो आप यहाँ से इसको सबमिट कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जैसे ही आप इसको सबमिट करते हैं, अब आपका जो सेकंड स्टेप है जो कि है photograph, signature and document upload का, ये आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जो आपको ये फोटो का साइन मिल रहा है, यहाँ पर आपको ब्राउज का ऑप्शन मिल जाता है। जेपीजी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है। अब यहाँ पर 30 केबी से ज़्यादा जो है आपका साइज़ यहाँ पर नहीं होना चाहिए और यहाँ पर जो फोटो है उसका साइज़ 20 केबी से जो है कम नहीं होना चाहिए। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और सिग्नेचर का आपका 10 केबी का साइज़ रहेगा। तो आपको साइज़ की यहाँ जानकारी दी गई है। ब्राउज के माध्यम से फ्रेंड्स आपकी जो भी फोटो है, साइन है, वो आप अपलोड करेंगे, स्कैन करेंगे। और अगर फ्रेंड्स मान लीजिए आपके पास फोटो अभी नहीं है तो आप मोबाइल से स्कैन कर सकते हैं। इसके लिए आपको कैम स्कैनर यूज़ करना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप उसको एडिट करके यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड जैसे ही आप यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड करेंगे उसका जो प्रीव्यू है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। नीचे आपको आना है और नीचे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं और ये डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्टेड करने हैं। मतलब आपके जो भी मार्कशीट है या फिर जो भी सर्टिफिकेट्स हैं उनका आपको फोटोकॉपी लेना है, उस पर आपको साइन करना है और उसके बाद दोबारा से स्कैन करके यहाँ पर अपलोड करना है। और ये आप जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करेंगे और इसका जो साइज़ है वो हंड्रेड के बी टू नाइन्टी के बी के बीच आपका रहना चाहिए और इसके अकॉर्डिंग आप अपना साइज़ यहाँ सेट करेंगे। Proof of date of birth, तो यहाँ पर देखिए आप टेंथ की मार्कशीट, आपकी एसएलसी की या मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट मार्कशीट आप अपलोड करेंगे आपके डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के तौर पर। और बात करें अगर एजुकेशन सर्टिफिकेट की, तो जैसे आप टेक्नीशियन के लिए कर रहे हैं, diploma for trade technician, ITI, NCVT या फिर अकाउंट के लिए graduate and data entry operator के ट्वेल्थ, तो जो भी यहाँ पर एप्लीकेबल है आपका वो ही आपको यहाँ पर ब्राउज के माध्यम से अपलोड करना है और उसको फ्रेंड्स यहाँ से आपको सबमिट करना है। अपलोड करना बहुत ज़रूरी है इसको और ये सेल्फ अटेस्टेड कीजिएगा, नहीं तो आपका फॉर्म जो है रद्द भी किया जा सकता है। तो सेल्फ अटेस्टेड अपलोड करने के बाद आप यहाँ से इसको कर देंगे सबमिट। तो फ्रेंड्स सबमिट करने के बाद आपका जो ये फाइनल प्रिंट आउट है या ये फॉर्म है ये फाइनल सबमिट हो जाएगा और आपको यहाँ पर एक प्रिंट का ऑप्शन भी मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करके इसका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो सेव कर सकते हैं अपने पीसी पर। अब मान लीजिए आपका यहाँ पर अगर पीडीएफ का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको करना क्या है, आपको डाउनलोड करना है पीडीएफ 24 सॉफ्टवेयर। तो फ्रेंड्स उस सॉफ्टवेयर का फ़ायदा यही है कि आप उस सॉफ्टवेयर को जैसे इंस्टॉल करेंगे, प्रिंट कमांड देंगे, आपके पीडीएफ 24 के थ्रू आप उसको पीडीएफ में सेव कर पाएंगे अपने पीसी पर। इस चीज़ का फ़ायदा यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको डिटेल बता दी है इंडियन ऑयल में अप्रेंटिसशिप और जो फॉर्म है वो कैसे आप फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में।
आप रजिस्ट्रेशन करना चाहें, फोटोमेंट डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहें, प्रिंट करना चाहें, आप इस सेक्शन पर क्लिक करके अपने जो भी यहाँ पर डिटेल्स हैं उनको चेक कर सकते हैं। बाकी की डिटेल आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी जॉब रास्ता डॉट कॉम पर। और यदि फ्रेंड्स आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं IOCL में तो आपके लिए फॉर्म है, आप इसको फिल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जाके आप इसकी डिटेल को चेक कर दीजिए। और यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए और देखते रहिए A24 knowledge. And last, thanks for watching.